नमस्कार मित्रो मैं राजिश कुमान म्यूजिक ग्राम पर आप सबी का स्वागत करता हूँ दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे और प्रैक्टिस आपकी जरूर चल रही होगी दोस्तों अभी तक हम लोग जो कर रहे थे वो गाना गाना निकालना और स्वर की बाते कर रहे थे पिछ की बाते कर रहे थे मैं हर वीडियो में बता रहा हूँ आज मैं आपको एक नई तरीका बताता हूँ जिससे की परफिक्शन आएगी ऐसा लगे है कि बिलकुल जैसे गु प्रुची लोग बजाते हैं उस्ताथ लोग बजाते हैं वैसा आपको फिल होने लगेगा और आप इस हिसाब से प्रैक्टिस करेंगे तो गान्या या जो भी कुछ बजाएगी उसमें इतनी परफिक्शन आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते हैं लेकिन तब जब आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तब तो दोस्तों एक नहीं तरीके के साथ जिसको कहते हैं बीन्स के साथ करना आप अलंकारों की प्रैक्टिस सब्सक्राइब और गाने की साथ लेकिन आप इसको बीट के साथ की दिए रिदम के साथ की थाल के साथिए तो इसकी प्राक्ٹिस कैसे करने ही दोस्तो मैं यह आज आपको बताने जा रहा हूं और एक बात मैं यह बता दो कि जिन के पास अ तभॉला या डूलर की वबस्ता नहीं है या की वोड यानि क्यसिव вокруг की वब ताल कहरवा तो ताल कहरवा को आप क्या करें कि सलेक्ट कर लें और टैम्पो उसका यानि स्पीड 120 पर रखिए 130 मिले जाहिए और उस पे इन सभी चीजों को किजिए तो आपको बहुत जादा फाइदा मिलेगा आप लैदार वनिएगा और जो भी गाना आप बजाएंगे तो बड़ा परफेक्ट साफ सुथरा बजाएंगे तो आईए दोस्तों उसको करना कैसे है वो मैं इसमें बताने की कोशिश कर रहा हूं तो दोस्तों देखिए मैं अपने कीवोर्ड पर रिदम लगा रहा हूं आप कहरवा लगा लिजिएगा इसमें तो हमारा इसमें नाम है ब लगाता हूं से यह सुन रहे हैं वन टू थ्री पोर अलंकार जो है सबसे पहला जो सारे गमा पधन इसा साली धवा मगर एसा है उसी को बजाते पहले देखिए बड़े गुरुजी लोग उस्ताद लोग ऐसा ही करते हैं लेकिए बिर्स के साथ चल रहा है और हम इस पीड बहाना चाहें तो इसी में दुगुन भी कर सकते हम लोग वह कैसे होगा लेकिन जब सिंगल वाली प्रैक्रिस प्रॉपर हो जाएगी बहुत अच्छे से तभी हो पाईजा कैसे पहले सिंगल प्र डबल डबल सिंगल सिंगल तो इसमें क्या है दोस्तों कि देखिए अब यह क्या हुआ जब यह आप प्रैक्रिस करेंगे ना तो सब कुछ पर्फेक्ट हो जाएगा बिलकुल जैसे जैसे गाना भी होता है तो क्या होता है इसी तरह टाइमिंग में होती है सब के बीच की टाइमिंग बराबर होती है तो उस तरह से प्रैक्टिस करने से आप बिलकुल पर्फेक्शन की तरह बरहेंगे चाहे आप गाना बजाईए या अलंकार बजाईए लेकिन आपको प्रैक्टिस अलंकार के द्वारा ही पहले यही करना होगा अब इसमें दो लेशन में और दिखा देता हूं आपको इस पीड धीरे-धीर बढ़ा सकत हैं लेकिन अभी इतना पर ही करना है बहुत बरहानी की जरूरत नहीं है एक सो बीस पचीस ज्यादा से ज्यादा तीस वैसे एक सो बीस पचीस पे कमांड करने कोशिस करें कि हमारा प्रॉपर उस पर आना चाहिए अब मैं दो लेशन और बताता हूं आपको सासा रे रे वाल है इस पीड भी हुआ ही है सब कुछ हुआ ही है अब देखिए इसको सासा रे रे को आप दो तरह से कर सकते हैं पहला इसी तरह से कीजिए आप एक ही तरह से कीजिए ज्यादा अच्छा रहेगा अभी फिलाल के लिए फिर से मैं करके दिखाता हूं आपको और उसकी बाद एक और लेशन जो सारे गमा वाली है सारे गमा रे गमा पर उसको भी देखिए और आपको इसका दुगुन करने का मन करें बीच वीच में ऐसा मन करें थोड़ा की थोड़ा जल्दी बजाए श्पीद बजा कर देखते हैं तो इसको दुगुन में कर लीजिए यह कैसे अपके गुल यह कैसे है ापके पर आपकित कर तो दोस्तों मुए उमीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे और यह काफी ज़रूरी चीज है और मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूं कि आपको अगर कुछ समझ में नहीं आए कैसी वो नहीं है कीवोड नहीं है तो आप मोबाइल से प्ले स्टोर में जाकर आप तबला साल कहरवा को सेलेक्ट कर लीजिएगा और टैमपो एक सो बीस पचीस या तीस जो आपको अच्छा लगता हो वह आप रख सकते हैं और उसके साथ इसकी प्रैक्टिस किजिए फिर देखिए बहुत मज़ा आएगा प्रैक्टिस करने में और बहुत काम की चीजिए बहुत ज अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और अपनों को शेयर कीजिए दोस्तों मिलते हैं फिर से एक बार अगले बहुत फंटास्टिक वीडियो के साथ नमस्कार